बेडिंग सीरीज हमारी स्टार्ट हो चुकी है जैसे कि आप लोगों को पता है मैंने कई सारे वीडियो जो ए अपलोड करे हैं तो आज का वीडियो है हमारा लहंगा स्पेशल मैंने पढ़ एंपुआ है मीशु से तिने धेर सारे लहंगा मीशु से अम ऐसी उमीद नहीं कर सक जैसा ही की हुआ है मेरे साथ इस बार आंगे वीडियो में आपको बताऊंगी कि मैं क्यों बोल रही हूं चलिए आज का वीडियो जो है फटा फट से स्टार्ट करते हैं और ओपिन करते हैं अपने लहेंगा कि भी मैंने जस बाहर से देखा हुआ है पूरा लहेंगा देखने के लिए मैं भी बहुत ही जादा एक्साइटर हूं कि वर्थ बाइंग है या नहीं प्राइस के कॉर्डिक जो हमने पे करा है और क्वालिटी बगर कैसी आपको सारी डिटेल में बात करेंगे तो सबसे पहले है यह वाला लेंगा आप इसकी उरिजिनल पिक देखी इस तरह का है और इसमें धे सारे कलर मिल जाएंगे कलर आफ्टों आप जो मर्जी कलर मंगवा सकते हूं बहुत सारे कलर ते जो बहुत ही अच्छे थे पट हमने मंगवाया यह सी ग्रीन टाइप का कु मतलब पैकिंग बनारा बहुत ही अच्छे से क्लीव होकर थे आई और यह है कुछ लहेंगा इस तरह का विंटर में वेडिंग मतलब वेलबेट का बहुत ही जाधा क्रेंग रहता है सो यह सबसे पहले हम दिखाते है इसका दुपत्ता जो आएगा नेट के फाइबिक में और इसका प्राइज भी अब सब कुछ बताएंगे आपको इस तरह से हलका सा इंब्रोयट्री आएगी बहुत जादा हैवी नहीं है नेट के कप्डे में ही इंब्रोयट्री है इस तरह से दुपत्ते की लेंथ और विर्थ काफी ठीठा है बहुत जादा नहीं है और बहुत कम मेडियम में आएगी और इसकी जो इंब्रोयट्री है वो भी काफी अच्छी है बहुत ही चीफ नहीं है इस तरह से यह देख सकते हो आपको लो तो यह तो रहा हमारा दुपत्ता तो काफी अतक कास हो गया है उसके बाद हम दिखाते हैं अपना ब्लाउस जो फुल इंब्रो और उसके बाद आएगा यह यह बैक साइड में आप जो है लेस वगरे लगाकर के थोड़ा सा अच्छा करवा सकते हो उसके बाद आती है हमारी स्लीप्स जो अगें स्लीप्स के लिए काफी ज्यादा अच्छा कपड़ा दिया हुआ है यह दो इतना इतना कपड़ा दिया और अगर स्लीप थोड़ी चोटी करवाणा है न तो इससे फ्लावर निकाल के आप बैक में भी लगा सकते हो इतना कपड़ा इसमें निकलाएगा जो विल्बेट की क्वालिटी है वो एवन है आप देख सकते हो कितनी अच्छी से दिलीए है रिच लुक आ रहा है बहुत ही वह स्यादा बलकी लगे उतना नहीं लगेगा क्योंकि उपर जो बेल्ट अगाई हुए वो आप पिटिंग का करवा सकते हो यह इस तरह से पूरे में इंब्राइडरी करी है आप देख सकते हो इस तरह से और नीचे यह बॉर्डर दिया हुआ पूरा उसी कपड़े में वर् यह इस तरह से इतना ज्यादा है इसका घेर सो बहुत ही ज्यादा सुन्दर लग रहा है मुझे यह सो चलो इसको बीर करके देखते हैं कि इसका फाइनल लुक जो है कैसा आने वाला है सो फाइनली मैंने वियर कर लिया है लहेंगा और इसकी क्वालिटी मुझे इतनी ज्यादा अमेजिंग लग रहे है आप इसको कई सारी फंक्शन में पहन सकते हो बट क्वालिटी इसकी जो है वैसे ही रहेगी इसकी साइन इसकी चमक एकदम न्यू लगेगा अर बार इत्री नंड्रे सम्थिंग लेंगा पड़ा यह प्राइस के कॉर्डिंग मुझे मतला बहुत ही ज्यादा अच्छी क्वालिटी लग रही है आप खुदी देख सकते हो वर्त बाइंग है तो आप जरूर इसको बाय कर सकते अगर पसंद आ रहा है तो सब्सक्राइब करते हैं अपना नेक्स्ट लेंगा यह वाले देखो तुमारे फॉन में कितने का आप प्राइस देखो आई मिया पूंदे दो वाइन कलर एसका मजेंटा वाइन में बता दो देखा इसे का उन सारे है यह देख लोगे सब हैं मेरे यह है कुछ इस टाइब से बहुत ही जादा वाइरल लेंगा यह मिसु पर क्योंकि इस ताइब बहुत जादा ट्रेंड कर रहा है यह सारा का सारा कलेक्सर जो है निव कलेक्सर अपडेट हुआ है मिसु पर वो मैंने मंगवाया हुआ है तो चलिए इसको भी ओपन करके त्हुरुनियम नहीं इला है इस तरह से इसकी इप्राइड है इंप्राइड यह काफी जादा अच्छी थोड़े सी मैट सिलवर में आ रहे है ठोड़ी से नहीं एप अइप और सिलवर में है थोड़े सब औक्सिडाइस टाइप की है इसके साथ सिल्वर या औक्सिडाइस जलरी बहुत ही अच्छे से जाने वाली है यह है इसका दुपट्ता यह फुली स्टिच लेंगा इसका ब्लाउस भी इस तरह से स्टिच आएगा यह मुझे पहले नहीं पता दा मने नहीं देखा दा इस तरह से यह नेक पर बना होगा और यह पूरा चोली पैटरन आएगा बैक साइड से इस तरह आएगा कहीं भी आप ओपने नहीं कर सकते को इसको ऐसको अगर आप चाहो तो इस पे लगवाा भी सकते हो प्र यह काफि बोल्ड जो है गार ब्लाउस अगर आप प्रॉपर जो है सीप्रोड़ाज़ा और नहीं मिलें इसको तो तो इसके साथ हैं ठोड़ी प्रॉब्लम होगी यह वाला प्ल Smash आप ही कि यह आ रहा है इस तरह का कुछ लेहिंगा यह देखिए इसकी क्वालिटी उपर बॉडर दिया हुआ है नेप में है फूरा लेहिंगा और यह है इसकी इंब्राइडरी इस तरह से अंदर पिंखैन लगा करके बॉडर वगरे लगा करके सब कुछ अच्छे से दिया तो पिक में था न अगर मैं सच बताओ ना तो जो पिक में था वो जादा अच्छा लग रहा था सामने से मतलब उतना अच्छा नहीं लग रहा है मीसू के साफ से देखा जाए तो 1500 में काफी जादा अच्छे लहंगे मिल जाते है 15-1600 में तो उतनी अच्छी मुझे इसकी क्वालेटी नहीं लगी थोड़ा सा कई न कहीं है मुझे चीफ लग रहा है और साफ में ब्लाउस का भी एक वह है प्रॉग्लम सो लेना चाहो तो आप ले सकते हो मैं बट मैं बहुत जादा इसको सजेस्ट नहीं करूंगी कि आपको ले नहीं चलिए इसको बीयर करके देखते हैं क्या पता बीयर करने के बाद थोड़ा सा अच्छा लगी जाए तो सारे लेंगों में जब भी मैं स्क्रीन शॉट लगाती हूं उसी के साथ कोड मेंसन कर दिया प्राइस है तो आप जरूर चेक कर लेना बाकिस लेंगे कि बात करें यार तो मैंने बोला था ना कई बार पहने के बाद कोई चीज़ें ज्यादा अच्छी लग जाती है वही है इसके साथ भी तो काफी ज्यादा सही लग रहा है तो प्राइस के कोडिंग यार मतला वर्थ बाइंग रहेगा अच्छी डील है तो आप बाए कर सकते हैं उसके बाद करते हैं हम अपना ये वाला लेंगा और जो लास्ट में लेंगा मैं इसके लिए मैं सबसे जादा एक्साइड़ हूं क्योंकि मेरा फेवरेट होने माला है तो वीडियो को फुल वाच करिएगा और आप तक का कलेक्शन हमारा अगर पसंद आगा है तो चैनल को करके रखिए कि आसे बहुत सारे वीडियो आने वाले जिसमें लहेंगे की वीडियो होंगे ज्वैल्री से लेटेड होंगे बहुत ही सारे ये है हमारा अगें लहेंगा जो सिफोन सिल्क का होता है जिसमें सारियां बनाई जाती है तो उस ताइप का है ये लहेंगा उरिजि यह आएगा ब्लाउस, I think यह बैक का है, यह देख सकते हो बैक का है, और यह आएगी सी के साथ एक स्लीप्स, उसके बाद आएगा हमारा एक और तुपड़ा, जिसमें आएगा यह फ्रंट नेक, जो पूरे में इंब्राइडरी करी गई है, और यह आएगा स्लीप्स, सेकंड स उसके साथ मिलेगी लाइनिंग, आपको सिंथेटिक में लाइनिंग होगी, यह ब्लाउस पूरा फ्रॉबर आप किसी साइज में स्टीच करवा सकते हो, इतना कपड़ा उसका दिया हुआ है, बाकी टेलर बहुत ही अच्छे से बना भी देते हैं, उसके बाद आता है मारा द दुपट्टे का बॉर्डर आप देख सकते हो, इसके साथ जो लेस लगाई हुआ है यह वाली ना बहुत ही प्यारी लग रही है, और यह है दुपट्टा पूरे में जाल इंब्राइडरी कर रहा हुआ है, धागे का और सीक्योंस का आप देख सकते हो, यह तना सुंदर जाल सकते हो, इसकी लेफ और विर्थ है, तो ओवराल काफी जादा अच्छा लग रहा है, मुझे इसका दुपट्टा तो बहुत ही प्यारा लगा, तो दुपट्टे को देखे ऐसा थोड़ा कॉस्पली भी लग रहा है लेंगा, फिनिशिंग वगारा बहुत ही प्यारी सी आई हुई है, तो चलो लेहंगा उपिन करते हैं इसका, यह आ रहा है हमारा लेहंगा, इस तरह से उपर इस तरह का बॉर्डर बेल्ट बनाई हुए है, जिसमें कोई अवियंट बॉर्डर वगरा नहीं दिया हुआ है, कोई ब्रडरी नहीं है उपर, उसके बाद यह प्लेट के अंदर का लेहा है, उस हिसाब से देखा जाए तो कफी सही है, इसकी क्वालिटी, इंब्रोडरी, कपड़ा वगरा सब कुछ, फिंशिंग वगरा बहुत ही अच्छे से आई है, अगें धेर भी बहुत ही अच्छा कासा है, बट अंदर बहुत जादा किंकन वगर लगा करके नहीं दिया हुए, इसमें सिर्फ एक बडर दिया हुए, अगर आपके पास स्किन कैनी सकर्ट है, तो सकर्ट के साथ वियर करिएगा और भी जादा अच्छा से फ्लेयर आएगा, इसका, इसकी ये तो पास है, फिर भी चलो वियर करके इसको दिखाते हैं ठीज का फाइनल लुक जो आ रहा है वो कैसा लग रहा है एक्चुली में हम मिसू को चाहे जितनी गालिया दे लें बट इसकी मतलब जित स्प्राइज में हमें ये पार्टी वी अड्रेस मिल जाती है ना वो कहीं और नहीं मिलेंगी चाहे ऑनलाइन तो मुझे ये चीज़ काफी जादा अची लगी मतलब बजट में आपकी पॉकेट में बहुत जादा छेद नहीं होगा और हमें पार्टी वी अड्रेस मिल जाएगी ये कुछ उस ताइब की ये देख सकते हो जली ओपन करते हैं ये वाला लेंगा ये इसका ओरिजिनल पीक देखोवा इतना ज्यादा फ्लेयर था इतना अच्छा लग रहा था इस तरह कि प्रिंट में है ना लेहमे साड़ी आपने कैट्री में को पहने वे बहुत जादा देखा होगा तब ही से जादा प्रेंग भी हुए है तो चलो इसको की ओपन करते हैं ये कितने का है जो एतना छोटा सा आया है ऐसा लग रहा है कितना क्या होगा इसमें चलो देखते हैं तो सबसे पहले दिखाते हैं इसका दुपट्टा जो 3D प्रिंट में आ रहा है इस तरह से और इस तरह से इसकी लेस लगाकर के देगी है ये वाली जैसे दिख रहा था पिक में एक्जैक्ली वही कलर आया है जो आप पिक में ओरिजिनल देख सकते हो फ्लावर प्रिंट बहुत ni ज़ादा साइम कर रहा है फुर पार्टी भी यरैस आप इसको में आ जो है संगीद फंक्षन के लिए ले सकते हो आप इसको वेडिंग में पहें अ सकते हो आप इस अर आ पीर के प्रेंट अगर्रा की पार्टी में जा रहा है तो पहें सकते हो इस तताइट का कुछ जो है पूरा पीस लग रहा है चलो उपन करते हैं लहेंगा भी तो यह आ रहा है इसका पूरा लहेंगा आप देख सकते हो थोड़ा सा जो है फोल्ड होने में सिल्वटे पड़ गई है बाकी कपड़ा वगएरा काफी ज़्यादा सही है यह है नाइन फिप्टी के राउंड लहेंगा नीचे एक बॉडर लगाया हुआ है एक लाइनिंग लगाई हुई है किनके वगएरा कुछ भी नहीं है नॉर्मल जैसे स्कूर्ट होते है न वैसे ही बनाया गया है अब उतना तो फ्लेयर नहीं है जितना पिक में दिख रहा था बड़ काफी ज़्यादा अच्छा है और यह आरा है पूरा प्रॉपर ब्लाउस का कपड़ा स्कूर्ट के साथ इस तरह से बांकी पूरा यह स्कूर्ट आ रहा है आपको एक लाइन स्टिच करवानी पड़ेगी और ब्लाउस स्टिच करवाना पड़ेगा बस रेडी टू वियर हो जाएगा बहुत ही लाइट मेटेड है फ्लेयर काफी अच्छा है का अगेन है इसके सा स्टिच करवा के पहनोंगे ना तो बहुत ही प्यारा लगेगा सिंपल सोवर सा लगेगा आपको इंदूर की साधी में जाते हो तो आप इसको ले सकते हो चलिए पहन करके दिखाते हैं और यह वाला स्कूर्ट जो पहनने में मतलब देखने में तो बहुत ही साधा प्रटी लग रहा था बाट जो साइस से स्टिच नहीं है इस वज़ए से अच्छे से वीडियो नहीं आ पाया पाए बट यार जब आप स्टिच करवा के पहनोंगे ना तो बहुत ही प्यारा लगेगा सिंपल सोवर सा लगेगा जब आपको इंदूर की साधी में जाते हो तो आप सि में कोई कंप्रोमाइज नहीं है प्राइज 700 संहंतिंग ओ माइग गॉड इतने कम प्राइज में इतना प्यारा सा स्कूर्ट मिल रहा है इतना प्यारा सा दुपट्टा मिल रहा है सो कंप्लीट कराने के बाद इसका बहुत ही प्यारा लुक निकल करके आने वाला है सो आप जरूर इसको जो है बाय कर सकते हो बज़र्ट फ्रेंडली है सो चलिए ओपन करता है हम अपना नेक्स्ट पैसल यह है 590 रुपय का लेंगा आप इसकी औरिजिनल स्पिक देख सकते हो मैंने शुचा मंगवा करके देखते हूं यार इसमें पदब क्या बिलता है इतने कम प्राइज में पान सुन अप्पय कों बुलता है पाइक नैंटी पाइक नैंटी का है सबसे पहले इसकी उपन करते हैं हम अपनी चुन्नी यह है चुन्नी का जो नैट है कपड़ा है वो ठीक ठाक है जो एक स्पाइन वाला नैट नहीं आता है वो वाला है और इसका बॉडर आप देख सकते हो थोड़ा सा गोल्डन जादा है तो ठीक लग रहा है पूरे में आप इसको कहा लगा सकते हैं तो देखना पड़ेगा अंगे उसके बादा है यह कपड़ा मिलता है जो ऐसी सेंटी मिटर जिसे आप ब्लाउस स्टिच करवा सकते हो प्रॉपर प्लीन है कपड़े की कॉयर्टी बहुत ही ज़्यादा अच्छी है बहुत ही अच्छा आप slips में लगा सकते हो उसके बाद आता है मारा लहेंगा लहेंगे में अगें उपर वेस्ट इरिया पे इस तरह से बेल्ट लगातार से दिया है और ये आ रहा है इसका खेर इसका खेर देख सकते हो कितना जादा है I think इसमें और भी सारे कलर थे आप भी ट्राई कर सकते हो बट ग्रीन का लग तो काफी सादा अचा लग रहा है फ्लेयर भी बहुत ही अच्छा आ रहा है तो ऐसा नहीं है कि एक होते है कि नेक का पड़ा दूसरा होता है कलर और नीचे की लाइनिंग होती उसका पड़ा दूसरा होता है तो बहुत अजीब सा लगता है बट इसमें आप देख सकते हो प्रॉपर आ रहा है ऐसा अजीब अजीब नहीं दिख रहा है और फ्लेयर मतलब उमीज दे काइन जादा मैंने ऐसे बहुत सारे लेंगे देखे हैं मुझे अगर इतने सारे आप्सन मिल जाए ना तो मैं टोटली कंफ्यूज हो जाओ यार कौन सा वियर करूं क्योंकि सारे के सारे अच्छे आए मतलब लिटरिली मुझे सारे के सारे लेंगे अच्छे लगे अपनी अपनी जगहे पे जैसे ये वाला देखी है अप इसका मतलब अन्बिलीवेबल है यार पांसो नब्बे रुपय जो है प्राइज है इसका थोड़ा बहुत दिसकाउंट के बाद और भी कम हो गया साड़ और बहुत सारे कलर अफूलेबल है आप वो भी बाय कर सकते हो अगर आप मेंदी के लिए लेना चाहते हो आप राइड ओ तो भी आप इसको बाय कर सकते हो आपको सिर्फ ब्लाउस बनवाना है इसके बाद करते हैं हम अपना यह वाइरल मीशू का वाइरल रहेंगा करता है लिए तो अच्छा इन्टियू लेंगे अच्छा क्या लेक्स्ट लेकि यादि लेकित आथ उसके लोग ऋपन करते हैं यह इसकी उरिजनल पिंडन को इसमें तीप कलर आएंगे यह जब लहेंगा आया रहें ना वॉय थी क्योंकि यह पूल्टा पैइक था तो ऐसा मंने पुछले यहां से और देखा है कि जैकल मैंने मैंने इस मिट्राणिगर के है टूंट को इसके है बात के इसёт ए सकनी रहसे में ऐस तरह कि ऐसे ही यहाया है यह तो मतलब इतना जादा हो गया मैं इतना डरी हुई थी इन सब लहिंगों के बीच में कि एक नहीं तो आना ही आना है बट मैंने बहुत जादा रिसर्च करके बहुत ही साउधाले से मंगवाया है यह वाला पूरा जो वीडियो है सो आप नो डाउट कोई भी मंगवा सकते हो जो मैं आपको पोड़ दूँगी उसी के साथ बांकी और बहुत सारे फ्रॉड पढ़े रहते हैं सेलर सो सबसे पहले हमें मिलता है कि यह प्लेन कपड़ा लाइनिंग वगरा के लिए ब्लाउस का होगा उसके बाद आता है हमारा य अची लगती काफी यूनीक लगती है तो इस तरह से दुपट्टा आएगा जो धागे पर बनाये गया है पूरा आप देख सकते हूं इस तरह से लेंद बिर्ट काफी ठीक ठाक है गर्लिस लूप में लहेंगा है वह होती प्यारा सा कलर आ रहा है इसका अच्छी में और ने यहां कने हैं लहींगा अच्छी अटने रहती है यहां मिलिगे ही अच्छी में इसाथ अटैच मिलेगे आँध की कि इस तरह से पूरा बलाौ जारा आ आपे देख सटे homo फिद अबना बना को हो इसके भाप कपड़ है तो नियुट देंगे नहीं प्रूजि बढ़ा सकतिक इउ घला कपड़ा दिया हूँ समय जैसे कि पिक वोर्बी एक सीन। ओं मंतुंक्षें जिननल्म heh जेन कपड़ा सकती में शितने छीन कपड़ा दिए हुँआ है. और उसके बार आता है हमारा ये वाला लहेंगा लुपकेट देस याँ लहेंगा ये देखू इस तरह से फ्लेयर बनाया हुआ है ये कपड़ा जो है वो एक कौन सा अब होते हैं इसको इससे क्रिंपिंग वाला जो होता है न कपड़ा वो लगाया गया है पूरा मुझे बहुत ही अच्छा सा फ्लेयर दिया हुआ है अंदर किंकाइन वगेरा लगा कर दीया हुआ है आपको इसके लिएचे कोई अधर किनकेम स्कॉट पेंडने की नहीं पड़ेगी, ऐसे ही बहुत सारा अच्छा फ्लेयर आएगा इसका, तना सुंदर लग रहा है, मुझे यह लेहंगा, बहुत ही अच्छे से साइन कर रहा है, बहुत ही अच्छा नहीं है, बहुत सारी कर रहे हैं कि अच्छा तो है अच्छा तो है बटा इसा नहीं है, जब आप सामने से देखते हूं तो पता होता है, जीव आम इसी लिए देखते हैं, ताकि वो जो सामने से देख रहे हैं, वो बता सके, तो मैं सामने से देख कर रहे हैं, इसको बहुत ही ज्यादा प्यारा इलिगन सा पीस आ रहा है को आप एक रिच लुप की तरफ जाना चाहते हो एक थोड़े सा एस्थेटिक बाइप चाहते हो तो यह लेंगा मस्ट बाइन है तो इलिगन सो बिटीबूल जस्ट लुकिंग लाइक वाउ जस्ट लुकिंग लाइक वाउ तो यह है मारा प्यारत सा लेंगा है इसके लिए पहणने के लिए मैं बहुत ही जादा एकसाइट उसे चलो पटा-पट से इसको वियर करके दिखाते हैं और यह लेगा अगर आपको एक परसे पसंद आया हो तो चैनल को फटा-फट से सब्सक्राइब करो यार तो चलिए यह वाला लेंगा भी दिखाते हैं वैसे आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब तो करी लिया होगा तो मैंने इस ड्रेस को पहना था मेरी हाली में अभी एनिवर्सरी थी तो मैंने ब्लाउजस का स्टिच करा के पूरा अपनी एनिवर्सरी में पहना था आप इसकी क्लिप भी मैं लगा दे रही हूँ देख सकते हो यार बहुत ही साधा सुन्दर है मेरी कजिन बोल रही थी उसको लगा कि यह साइध तीन-चार हजार का लेंगा है जब मैंने इसको प्राइस बताया ना तो उसका मुंग खुला का खुला रह गया करी मैं भी बाई करूंग इस तरह की ड्रेसे मतलब जो काफी जादा अच्छी ल जरूर और अगर आपको हमारा honest review पसंद आया तो again subscribe करो इस वीडियो को एक like करेगा और मिलते हैं नेक्स वीडियो में धेर सारे पार्सल के साथ तब तक के लिए बाई बाई टेक केर